आज मैं आपको कप्षा चार पाट चार जापान का सार पढ़ाने जा रहे हूँ प्रसुल पाट के माध्यम से लेकक ने जपान की भगोलिक सिति का वर्णन किया है एक कमरे में दो मित्र संदीब ततर प्रदीब बैटे पुस्तक पढ़ रहे हैं तभी तीसरा मित अंकूर भीतर आता है जिसमें टीवी के कारेकरम जपान देश के बारे में बताया जा रहा है कि जपान देश भारत के पूर में पढ़ता है और यहां पर सूरिय सबसे पहले दिखाई देता है यहां के लोग छोटे-छोटे कज के गोरे होते हैं यह चोटे-चोटे दीपों से बना हैं, जापान में 200 से अधिक ज्वाला मुखी हैं, फ्योजामा जापान का एक प्रमुक ज्वाला मुखी हैं, और जापान में भुकम भी आते हैं, यहां पर जहाजों, इस्पात, सुतिकपडा, बिजली के यांतर कारों का फूब निर्मान ह होता है, जापान के लोग फूलो के बड़े शोकीन हैं, फूलो को विशेश धंग से सजाते हैं, जिसे इके बाना कहते हैं, हमें यहां के लोगों से सीख लेनी चाहिए, कि हमें अच्छा नागरिक बनना चाहिए, धन्यवाद।